राधे राधे जय श्री कृष्णा। आप सभी को कार्तिक मास की ढेरों शुभकामनाएँ। आज हम कार्तिक मास की सभी कहानियाँ एक साथ सुनेंगे। कार्तिक स्नान करने वाले को इन कहानियों को जरूर सुनना चाहिए। इन कहानियों को सुनने से कार्तिक स्नान का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। आइए सबसे पहले हम गणेश जी की कहानी सुनते हैं।
गणेश जी की कहानी। एक बार गरीब किसान पति पत्नी थे। दोनों गणेश भगवान के परम भक्त थे। दोनों पति पत्नी मेहनत मजदूरी करके अपना घर चलाते थे। वे दोनों हर बुधवार का व्रत करते थे। एक बार भगवान गणेश की कृपा से उसकी पत्नी गर्भवती हो गई तो पति अब अकेला ही मजदूरी करने जाने लगा। पत्नी को नवे महीने में एक सुंदर पुत्र पैदा हुआ। बच्चा अभी छोटा था तो उसके पति ने कहा कि तुम घर पर ही रहकर बच्चे की देखभाल करो, मैं अकेला ही काम पर जाया करूँगा। लेकिन अकेले किसान इतना नहीं कमा पाता था कि तीनों भरपेट भोजन खा सके। साथ ही दोनों किसान पति पत्नी बड़े ही दयालु भी थे। अगर भोजन करते समय कोई अतिथि या भीख मांगने वाला कोई उनके घर आ जाता तो वे अपने हिस्से का भोजन उसे दे देते थे। दोनों पति पत्नी उस दिन पानी पीकर ही रह जाते थे। तब एक दिन की बात है, उस दिन बुधवार का दिन था। दोनों पति पत्नी का बुधवार का व्रत था। दोनों शाम के समय व्रत खोलने ही वाले थे कि उनकी झोपड़ी पर एक साधु महाराज आए। उन्होंने दरवाजा खोलकर के देखा तो एक साधु महाराज उनके घर के दरवाजे पर खड़े थे। साधु बोला कि बच्चों, मैं बड़ी दूर से आया हूँ, मुझे बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को मिलेगा? तब किसान पति पत्नी ने अपने हिस्से की खिचड़ी साधु को खिला दी। खिचड़ी खाने के बाद साधु बोला कि तुम्हारी खिचड़ी बड़ी ही स्वादिष्ट थी, आज से पहले मैंने ऐसी स्वादिष्ट खिचड़ी कभी नहीं खाई। खिचड़ी खाते ही मेरे अंदर शक्ति आ गई। वस्त पुत्र, मैं तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ। तुम जिस बर्तन में खिचड़ी बनाते हो उसे लेकर आओ। तब किसान की पत्नी खिचड़ी की कढ़ाई लेकर आई। साधु ने कढ़ाई को हाथ में लिया और आंख बंद करके कुछ मंत्र बोलने लगा।
उसके बाद साधु बोला कि हे वस, इस कढ़ाई में आज के बाद तुम्हारे नगर की राजा की रसोई में जो भी भोजन बनेगा इसमें बनकर आ जाएगा। साधु ने उसके बाद वह कढ़ाई किसान पति पत्नी को लौटा दी। साधु ने कहा कि वस, आज के बाद तुम्हें कभी भोजन की कमी नहीं आएगी। जब भी तुम इस कढ़ाई को चूल्हे पर चढ़ाओगे तो इसमें से राजा की रसोई का खाना खुद ब खुद आ जाएगा। किसान पति पत्नी को साधु की बात पर यकीन नहीं हुआ। साधु के जाने के बाद किसान की पत्नी ने कढ़ाई को चूल्हे पर चढ़ाया। थोड़ी देर के बाद जब वह कढ़ाई पर से ढक्कन हटाने आई तो उसने देखा कि उसमें ढेर सारा खाना पड़ा था। खीर, पूड़ी, हलवा, कचौरी, इमरती, जलेबी अनेक व्यंजन निकले। अब किसान पति पत्नी बड़े आराम से रहने लगे। घर आने वाले अतिथियों को भी वे नए नए व्यंजन खिलाने लगे। जब भी कोई उनके घर भोजन मांगने आता तो दोनों पति पत्नी नए नए व्यंजन खिलाते। जब वे उनसे पूछते कि भाई इतना स्वादिष्ट भोजन तुम्हारे घर कहाँ से आया? तुम्हारे घर में तो ऐसा भोजन है कि ऐसा भोजन तो कहीं राजा के ही बनता होगा। तो किसान पति पत्नी बोले कि तुम इसके बारे में हमसे कुछ मत पूछो, हम तुम्हें नहीं बता पाएंगे। उधर राजा का रसोईया जब रसोई बनाता तो भोजन कम होने लगा। रसोइये ने सोचा कि पिछले कुछ दिनों से कुछ अजीब हो रहा है। जितना भोजन मैं बनाता हूँ उतना भोजन रसोई में नहीं रहता, कम हो जाता है। रसोइये ने यह बात राजा व मंत्रियों को बताई। राजा व मंत्रियों ने कहा कि कौन है जो राजा की रसोई में से भोजन चुराता है। तब एक चौकीदार रसोई के पास बैठा दिया गया, लेकिन न कोई रसोई के भीतर गया, न ही कोई रसोई से बाहर आया। फिर भी भोजन गायब हो रहा था। इस बात की खबर पूरे गांव में आग की तरह फैल गई कि राजा की रसोई में से भोजन गायब हो रहा है, कोई राजा की रसोई में से भोजन चुरा रहा है। तब गांव की चौपाल पर कानाफूसी होने लगी कि किसान पति पत्नी के घर पर राजा के जैसे भोजन बनता है, कहीं किसान ही तो भोजन चोरी नहीं कर रहा। तब गांव के कुछ लोगों ने राजा के महल में जाकर इस बात की चुगली कर दी। यह सुनकर राजा को बहुत क्रोध आया। राजा किसान पति पत्नी को गिरफ्तार करके लाने का आदेश देने लगे, लेकिन राजा का एक मंत्री बड़ा ही समझदार था। उसने राजा से कहा कि महाराज, कानों सुनी बात पर विश्वास नहीं करना चाहिए जब तक कि हम आंखों से न देख लें।
तब राजा और राजा के मंत्री ने एक योजना बनाई। दोनों ने साधारण कपड़े पहने और किसान के घर जाकर देखने का विचार बनाया। जब राजा जाने लगे तो उन्होंने पहले रसोइये से बुलाकर के पूछा कि आज रसोई में भोजन में तुम क्या-क्या बना रहे हो। पूरी जानकारी लेकर राजा और राजा का मंत्री साधारण वेशभूषा पहनकर किसान के घर पहुंचे और वहां जाकर उन्होंने किसान पति पत्नी से भोजन मांगा। किसान पति पत्नी उन्हें नहीं पहचान पाए क्योंकि राजा और उनका मंत्री साधारण वेशभूषा में आए थे। तब किसान पति पत्नी ने उन्हें बड़े आदर से भीतर बैठाया और उन्हें भोजन परोसा। राजा ने देखा कि यह भोजन तो वही था जो महल में रसोइये ने बनाया था। राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। राजा ने किसान पति पत्नी से पूछा कि यह खाना कहाँ से आया, लेकिन किसान बोला कि आप इसके बारे में हमसे कुछ मत पूछिए, हम नहीं बता पाएंगे। लेकिन राजा और राजा का मंत्री बोले कि भाई, जब तक तुम हमें नहीं बताओगे तब तक हम यह भोजन नहीं खाएंगे, हम भूखे ही यहाँ से चले जाएंगे। किसान पति पत्नी बड़े ही दयालु थे। उन्होंने राजा को और मंत्री को पूरी बात बता दी। किसान पति पत्नी की बात सुनते ही राजा को बड़ा क्रोध आया। उसने किसान की कढ़ाई को पत्थर से मार मार कर तोड़ दिया और बिना कुछ बताए वापस महल में आ गए। किसान की पत्नी बहुत रोई तो किसान अपनी पत्नी को तसल्ली देते हुए बोला कि भगवान, कोई बात नहीं, हमें राजसी भोजन खाने को नहीं मिलेगा, लेकिन हमारी खिचड़ी तो अभी भी जिंदाबाद है, हम हमारी खिचड़ी खाएंगे, तुम चिंता क्यों करती हो। उधर राजा जब महल में पहुंचा तो उसे एक अजीब बात पता चली। जब भी रसोइया कोई बर्तन चूल्हे पर चढ़ाता तो बर्तन टूट जाता। रसोइये ने ऐसा कई बार करा, लेकिन हर बार बर्तन टूट जाता। रसोइया खाना बना ही नहीं पाया। उस रात्रि को गणेश भगवान ने राजा को स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि हे राजन, तुमने किसान की कढ़ाई तोड़कर अच्छा नहीं किया। वो कढ़ाई और उसमें बनने वाला खाने का वरदान तो मैंने ही किसान को दिया था। अब जब तक तू उसे सौ सोने की अशर्फियां, जमीन जायदाद, धन दौलत नहीं देगा, तब तक तेरे चूल्हे पर चढ़ने वाला हर बर्तन टूटता रहेगा।
तभी राजा की आंख खुल गई। उस समय सुबह के चार बज रहे थे। सुबह होने पर राजा ने अपने उसी मंत्री को स्वप्न वाली बात बताई। तब राजा और मंत्री ढेर सारा सोना और धन दौलत और सौ बीघा जमीन के कागजात लेकर शाही सवारी में बैठकर किसान के घर पहुंचे और किसान को ढेर सारा धन दौलत और जमीन जायदाद दी और खुद की गलती की माफी मांगी। हे गणेश जी भगवान, जैसा फल आपने किसान पति पत्नी को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। एक गांव में एक बुढ़िया माई अपने बेटा बहू के साथ रहती थी। तब एक बार जब कार्तिक का महीना आया तो बुढ़िया अपनी बहू से बोली कि बहू, कल से कार्तिक का महीना लगने वाला है। मैं कार्तिक स्नान करने गांव की औरतों के साथ हरिद्वार एक महीने के लिए जा रही हूँ, तो तुम पीछे से घर का ध्यान रखना। तो बहू बोली कि सासू माँ, मैं भी चलूंगी। तो सास बोली कि बहू, तेरी तो अभी उम्र पड़ी है, बाद में कार्तिक स्नान कर लेना। अगर तू भी मेरे साथ हरिद्वार कार्तिक स्नान करने चलेगी तो, तो पीछे से घर की देखभाल कौन करेगा। तब सास घर का सारा काम काज समझा कर हरिद्वार चली गई। पीछे से बहू ने भी कार्तिक स्नान करने का निश्चय किया। बहू कुमार के यहाँ से पैंतीस मिट्टी के कुंडे लेकर आई और उन्हें घर की छत पर रख दी। एक दिन पहले ही वह कुएं पर से पानी लाकर एक कुंडा भर देती और सुबह तारों की छांव में कार्तिक स्नान करती और कहती, सासू नहावे ऊंडे में, मैं नहाऊं कुंडे में, हर हर गंगे हर हर गंगे, मन चंगा तो कठोती में गंगा। ऐसे कहते ही उसके कुंडे में गंगा नदी आ जाती। इस तरह वह कार्तिक स्नान करने लगी। तब एक दिन जब सासू जब हरिद्वार में गंगा स्नान कर रही थी तो उसके नाक की सोने की नथ गंगा नदी में बह गई। इधर घर पर जब बहू कार्तिक स्नान करने लगी तो उसके कुंडे में एक सोने की नथ आ गई। बहू ने नथ देखी तो वह नथ उसे सासू की नथ जैसी लगी, तो उसने सोने की नथ संभाल करके रख ली। माँ गंगा की कृपा से बहू के कुंडे में गंगा नदी का जल आया था तो वह नथ बहू के कुंडे में आ गई। इस तरह कार्तिक का महीना पूरा हो गया। सास हरिद्वार से घर आई और उदास होकर बैठ गई। बहू ने अपनी सासू माँ से पूछा कि माँ जी, आप तो एक महीने तक हरिद्वार में कार्तिक स्नान करके आए हो, आपको तो खुश होना चाहिए, आप दुखी क्यों बैठे हो?
सास ने गंगा नदी में सोने की नथ बह जाने वाली बात बताई। तभी बहू भीतर गई और भीतर से सोने की नथ लेकर आई और बोली कि सासू माँ, क्या यही आपकी सोने की नथ है? तो सासू बोली कि हाँ बहू, यही मेरी सोने की नथ है, लेकिन तुझे कहाँ और कैसे मिली? तो बहू ने सासू माँ को पूरी बात बताई कि सासू माँ, मैंने भी घर पर कार्तिक स्नान किया था, रोज कुएं पर से जल भर कर लाती थी। मैं कुमार के यहाँ से पैंतीस मिट्टी के कुंडे लाई, उन्हीं में मैं एक दिन पहले कुएं में से जल भर देती थी और सुबह तारों की छांव में कार्तिक स्नान करती थी। तो मैं कहती थी, सासू नहावे ऊंडे मैं नहाऊं कुंडे में, हर हर गंगे हर हर गंगे, मन चंगा तो कठोती में गंगा। ऐसे कहते ही मेरे कुंडे में गंगा की धार आ जाती थी। आपकी नत गंगा के धार के साथ मेरे कुंडे में आ गई। लेकिन सासू माँ को विश्वास नहीं हुआ। तब बहू अपनी सास को लेकर घर की छत पर गई और पैंतीस कुंडे दिखाने लगी, लेकिन वे मिट्टी के कुंडे कार्तिक के राधा दामोदर की कृपा से सोने चांदी के हो गए। यह चमत्कार देखकर सास ने बहू के चरण पकड़ लिए और बोली कि बहू, तूने तो घर में ही गंगा स्नान कर लिया, साथ ही तेरे तो कुंडे भी सोने चांदी के हो गए, तेरे ऊपर तो राधा दामोदर जी टूटे हैं। मेरे मन में अहंकार भरा था, इसीलिए मुझे कार्तिक स्नान का फल नहीं मिला। जय हो कार्तिक के राधा दामोदर भगवान की जय। जैसे आप बहू पर टूटे वैसे सबके ऊपर टूटना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुकारा भरने वाले के ऊपर। आइए अब हम कार्तिक स्नान की दूसरी कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक विधवा बुढ़िया माई अपने बेटा बहू के साथ रहती थी। तब एक बार जब कार्तिक का महीना आया तो विधवा बुढ़िया माई ने अपनी बहू से कहा कि बहू, मैं कार्तिक स्नान करने एक महीने के लिए हरिद्वार जाऊंगी, तुम पीछे से घर का ध्यान रखना। तो बहू बोली कि सासू माँ, मैं भी आपके साथ कार्तिक स्नान करना चाहती हूँ। तो सास ने इनकार कर दिया कि बहू, तेरी तो अभी उम्र पड़ी है, बाद में कर लेना। तब बहू ने सासू माँ से पूछा कि सासू माँ, कार्तिक स्नान का क्या फल मिलता है तथा कार्तिक स्नान के व्रत की क्या विधि है और व्रत में क्या खाते हैं। तब सास बोली कि बहू, कार्तिक स्नान करने से निसंतान को संतान मिले, निर्धन को धन मिले, कुंवारों के ब्याह हो, बुजुर्गों को बैकुंठ का वासा मिले और सुहागिनों का सुहाग अखंड हो।
बहू कार्तिक स्नान का यह फल मिलता है। तब सास ने बहू को कार्तिक स्नान की विधि बताई और कहा कि बहू, कार्तिक मास का व्रत तारायण, नारायण और पारायण विधि से करते हैं। तो बहू बोली कि सासू माँ, यह तारायण, नारायण और पारायण विधि क्या होती है? बहू तारायण का मतलब है कि कार्तिक मास में तारों की छांव में स्नान करना और शाम को तारों की छांव में ही भोजन करना, तो इसे तारायण कहते हैं। बहू नारायण का मतलब है कि कार्तिक मास में नारायण भगवान की पूजा स्तुति करना और नारायण भगवान की कथा कहानियों को सुनना, तो इसे नारायण कहते हैं। और पारायण का मतलब है कि पूरे कार्तिक मास में स्नान और व्रत करने के बाद इसका उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन में चार जोड़ा जोड़ी ब्राह्मणों को भोजन खिलाकर अन्न, वस्त्र और रुपया दान में देना चाहिए, तो इसे पारायण कहते हैं। सास ने अपनी बहू को कार्तिक मास के पूरे नियम बता दिए। उसके बाद सास अपनी बहू को घर का सारा कामकाज समझाकर एक महीने के लिए हरिद्वार कार्तिक स्नान करने चली गई। तब पीछे से बहू ने भी कार्तिक स्नान करने का निश्चय किया। अब वह रोज जल्दी उठकर तारों की छांव में कुएं पर जाकर स्नान करने लगी। वहीं पर जल लेकर सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देती, तुलसी जी को सींचती, दिया बाती करती, पांच परिक्रमा करती और कार्तिक की कथा कहानियों और महात्म्य को एक पंडितानी से सुनती और शाम को तारों की छांव में एक बार शाकाहारी भोजन करती। तब एक दिन जब वह कुएं पर स्नान कर रही थी तो वहां उसे एक पेड़ के नीचे बहुत सुंदर युवक युवती बैठे मिले। तो वे बहू से बोले कि सासू नहावे ऊंडे में, बहू नहावे कुंडे में, हर हर गंगे हर हर गंगे, मन चंगा तो कटौती में गंगा। बहू ने यह सुना लेकिन कुछ नहीं कहा। दूसरे दिन फिर से जब वह स्नान कर रही थी तो फिर से वे स्त्री पुरुष यही बोले। तो बहू उनके पास गई और पूछने लगी कि इसका क्या मतलब है। तो वे स्त्री पुरुष बोले कि बेटी तुम्हारी सास तो कार्तिक स्नान करने हरिद्वार गई है और तुम यहाँ कुंडे में स्नान कर रही हो, इसीलिए हमने ऐसा बोला। तो बहू फिर से कुछ नहीं बोली। इस तरह पूरा कार्तिक का महीना बीत गया। सास हरिद्वार से घर आ गई। आते ही बहू से बोली कि बहू, मैंने पूरे कार्तिक मास में स्नान किया और व्रत किया, तो मैं चार जोड़ा जोड़ी ब्राह्मणों को जिमाना चाहती हूँ। कल तुम खीर पूड़ी हलवा बना देना और गांव में से चार ब्राह्मण जोड़ा जोड़ी को भोजन का न्योता दे आना। तब बहू मन ही मन सोचने लगी कि मैंने भी पूरे कार्तिक मास में स्नान और व्रत किया है, तो मुझे भी चार ब्राह्मण जोड़ा जोड़ी को भोजन कराना चाहिए, लेकिन सास से बोलूंगी तो वह मुझे डांटेगी। तो वह फिर से कुएं पर जाकर उदास होकर बैठ गई। तभी वही स्त्री पुरुष फिर वहां आए। उन्होंने बहू से पूछा कि बहू उदास क्यों बैठी हो? तो बहू ने पूरी बात बता दी। तो वे स्त्री पुरुष बोले कि बहू तुम चिंता मत करो, हम भी पंडित हैं, हम कुछ पंडितों को लेकर तुम्हारे घर भोजन करने आ जाएंगे। यह सुनते ही बहू खुश हो गई। घर आकर उसने यह बात अपनी सास को नहीं बताई। दूसरे दिन नहा धोकर उसने खीर पूड़ी हलवा बनाया। तय समय पर गांव के चार ब्राह्मण जोड़ा जोड़ी भोजन करने के लिए घर आ गए। उसी समय बहू के बुलाए ब्राह्मण भी जीमने आ गए। तब एक तरफ सास द्वारा बुलाए गए पंडित पंडितानी बैठे थे तो दूसरी तरफ बहू द्वारा बुलाए गए पंडित पंडितानी बैठे थे। लेकिन बहू द्वारा बुलाए गए पंडित और पंडितानी बहू के अलावा और किसी को भी दिखाई नहीं दे रहे थे, केवल उन्हें बहू ही देख पा रही थी। भोजन जीमने के बाद सास ने अपने द्वारा बुलाए हुए पंडित और पंडितानियों को अन्न, वस्त्र और रुपया दक्षिणा में दिए। उसके बाद सास उन्हें छोड़ने के लिए घर के बाहर तक चली गई तो बहू फिर से उदास होकर बैठ गई। तब फिर से बहू के बुलाए पंडितों में से एक ने पूछा कि बहू क्यों उदास हो? तो बहू बोली कि मेरी सास ने तो अपने द्वारा बुलाए हुए पंडितों को अन्न, वस्त्र और रुपया दान में दिया है, मैं आपको दक्षिणा में क्या दूं? तो उन्होंने कहा कि बेटी तुम हमें एक एक तुलसी का पत्ता दे दो। तो बहू ने ऐसा ही किया। फिर बहू भी उन्हें छोड़ने घर के दरवाजे तक गई। जब सास और बहू रसोई में आए तो उन्होंने देखा कि घर में अन्न धन के भंडार पड़े थे। जहां बहू के बुलाए हुए पंडित पंडितानी बैठे थे वहां धन का ढेर पड़ा था। भगवान बहू के सत का मान रखने आए थे। भगवान राम, सीता, राधा कृष्ण और हनुमान जी बहू के सत की रक्षा करने आए थे। जहां भगवान राम बैठे थे वहां चरण पादुका रखी थी। जहां माता सीता बैठी थी वहां सोने चांदी की अशर्फियां पड़ी थी। जहां भगवान कृष्ण बैठे थे वहां सुदर्शन चक्र और सोने की मुरलियां रखी थी। जहां माता राधिका बैठी थी वहां अन्न धन के ढेर पड़े थे। जहां हनुमान जी बैठे थे वहां सोने की गदा रखी थी। सास और बहू यह देखकर आश्चर्य में पड़ गई और सास बहू से पूछने लगी कि यह सब कैसे हुआ। तभी वहां आकाशवाणी हुई। भगवान ने कहा कि यह सब कुछ बहू को उसके कार्तिक स्नान और व्रत का फल मिला है। उसके सत की रक्षा करने के लिए स्वयं भगवान जीवने आए थे।
थोड़ी ही देर में यह खबर पूरे गांव भर में आग की तरह फैल गई। पूरा गांव बुढ़िया के घर दर्शन करने के लिए आने लगा। जब नगर के राजा रानी को पता चला तो वे भी बुढ़िया माई के घर आए। तब उन्हें भी कार्तिक मास के फल की महिमा का पता चला। तब राजा रानी ने पूरी नगरी में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी को कार्तिक मास का स्नान और व्रत करना चाहिए, अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान दक्षिणा देनी चाहिए। घटती हो तो पूरी हो, बुरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। कार्तिक मास की तीसरी कहानी। एक बार एक छोटा सा पुराना सा गांव था। उस गांव में एक विधवा बुढ़िया माई अपने बेटा बहू के साथ रहती थी। गांव में सभी पानी भरने कुएं पर जाते थे। तो एक दिन जब बहू हमेशा की तरह कुएं पर पानी भरने गई तो उसने देखा कि गांव की सभी औरतें कार्तिक मास की महिमा के बारे में बातें कर रही थी। तो उनमें से औरतों ने कहा कि हमें भी कार्तिक स्नान करना चाहिए। तब बुढ़िया की बहू ने उनसे पूछा कि कार्तिक स्नान करने का क्या फल मिलता है? तो एक औरत बोली कि बहू, कार्तिक स्नान करने से निपुत्रों को पुत्र मिले, निर्धनों को धन मिले, रोगी को कंचन जैसी काया मिले, पापियों का पाप धुले, बुजुर्गों को बैकुंठ का वासा मिले, कुंवारों के शीघ्र ब्याह हो और सुहागिनों का सुहाग अमर रहे। तब बहू ने मन ही मन सोचा कि मेरे भी कोई संतान नहीं है और न ही मेरे पति को कोई अच्छी नौकरी मिली, मैं भी कार्तिक मास का स्नान और व्रत करूंगी। उसने घर आकर अपनी सास से कहा, सासू माँ, कार्तिक का महीना लगने वाला है। गांव की औरतें कार्तिक माह की महिमा बता रही थी, मेरा भी बहुत मन है, मैं भी कार्तिक मास का स्नान और व्रत करूंगी। तो सास बोली कि बहू, तेरी तो पूरी उम्र पड़ी है, अभी रहने दे। अगर तू पूरे कार्तिक मास का स्नान और व्रत करेगी तो घर का कामकाज कौन करेगा, गाय भैंसों को कौन देखेगा, तू बीमार पड़ जाएगी, तू रहने दे। सास की बात सुनकर बहुत दुखी हो गई। दूसरे दिन वह कुएं पर फिर पानी भरने गई तो उसकी सहेलियों ने उससे उसकी उदासी का कारण पूछा। तो बुढ़िया की बहू ने अपने मन की बात बता दी। तो सहेलियां बोली कि अरे तू तो बावली है, सासू को बताने की क्या जरूरत है, तू रोज पानी भरने तो कुएं पर आती ही है, तू कपड़े भी साथ ले आया कर और सुबह जल्दी आ जाया कर, हमारे साथ यहाँ कार्तिक स्नान कर लेना, पूजा पाठ कर लेना और पीने का मटका पानी भर कर फिर घर चली जाना, तुझे कौन रोकने टोकने वाला है। और शाम को तारों की छांव में एक समय शाकाहारी भोजन कर लेना। तो बहू को अपनी सहेलियों का सुझाव अच्छा लगा। तब दूसरे दिन वह जल्दी उठी और एक जोड़ी कपड़े लेकर पानी भरने का बहाना बनाकर कुएं पर आ गई। कुएं पर आकर उसने अपनी सहेलियों के साथ कार्तिक स्नान किया, पीपल पथवारी सींची, तुलसी जी को सींचा, राधा कृष्ण भगवान के मंदिर के दर्शन करे, परिक्रमा करी और अपनी सहेलियों की पूजा की थाली में से रोली मोली चावल और फूल लेकर भगवान महादेव और माता पार्वती और राधा कृष्ण भगवान की पूजा करी। उसके बाद वापस कुएं पर आई और पीने का पानी का मटका भर कर घर आ गई। शाम को फिर उसने तारों की छांव में व्रत खोल लिया। इस तरह एक महीना बीत गया। तब कार्तिक पूर्णिमा के दिन बहू ने सोचा कि मैंने अपनी तरफ से कोई दान पुण्य नहीं किया, तो उसने स्नान करने के बाद राधा दामोदर भगवान का नाम लेकर अपने सोने की नथ उतारकर कुएं में डाल दी और घर आ गई। उस दिन दोपहर में जब वह अपनी सास के पास बैठी थी तो सास ने बहू की मुंह की तरफ देखा और पूछने लगी कि अरे बहू, तेरे नाक की सोने की नथ कहाँ गई? हड़बड़ी में बहू ने बोल दिया कि सासू माँ, हो सकता है कि जब मैं गोबर के उपले बना रही थी तो वहां गिर गई हो, मैं अभी देख कर के आती हूँ। सास बोली कि बहू, मैं भी तेरे साथ चलती हूँ, दोनों मिलकर देखेंगे तो जल्दी मिल जाएगी। उसके बाद सास बहू घर के पिछवाड़े में गई। वहां दोनों सासू बहू सोने की नथ ढूंढने लगी, लेकिन नथ कहीं नहीं मिली। तब सास बोली कि बहू, हमें कंडे तोड़ तोड़ कर देखना पड़ेगा। तब एक कंडा सासू ने तोड़ा और एक कंडा बहू ने तोड़ा, तो दोनों में से एक एक सोने की नथ मिली। तब वहां पर पंद्रह बीस कंडे थे। सास ने सारे कंडे तोड़ दिए तो सब में से एक एक सोने की नथ निकली। यह देखकर सास को महान आश्चर्य हुआ। सास ने अपनी बहू से कहा कि बहू, तेरी तो एक सोने की नथ गिरी थी, यहाँ तो पंद्रह बीस सोने की नथ मिली है, क्या बात है, सच्चाई बता। तब बहू ने कार्तिक स्नान करने और व्रत करने वाली बात और कार्तिक पूर्णिमा के दिन कुएं में कार्तिक स्नान और व्रत की दक्षिणा के तौर पर सोने की नथ कुएं में डालने वाली पूरी बात बताई। तो सास का माथा ठनका। उसने अपनी बहू से कहा कि बहू, कार्तिक स्नान का इतना अच्छा फल मिलता है तो अगले साल मैं भी तेरे साथ कार्तिक स्नान और व्रत करूंगी। तब साल भर बाद जब दोबारा कार्तिक का महीना आया तो बहू के साथ बुढ़िया माई ने भी कार्तिक मास में स्नान और व्रत किया और खूब दान पुण्य किया। पीपल पतवारी सींची, तुलसी जी को सींचा, दिया बाती करा, मंदिरों में प्रदक्षिणा करी, दीपदान किया, गरीबों में अन्न वस्त्र रुपया का दान दिया, गाय को हरा चारा खिलाया, चिड़ी कबूतरों को दाना पानी दिया और साथ ही तिल आंवला अन्न वस्त्र रुपया का दान किया।
इस तरह उन्होंने पूरे कार्तिक मास में स्नान, व्रत और दान पुण्य किया। उसके तीन महीने के बाद बहू को गर्भ ठहर गया और दसवें महीने में बहू को एक सुंदर पुत्र पैदा हुआ। उसके एक महीने के बाद बुढ़िया के बेटे को भी अच्छी नौकरी मिल गई। के बाद वे सभी इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर मरने के बाद वैकुंठ को प्राप्त हुए। एक बार एक गांव में एक बुढ़िया माई थी। वह अपने बेटा बहू के साथ रहती थी। बुढ़िया माई चातुर्मास में पुष्कर स्नान करने जाती थी। जब वह पुष्कर स्नान करने जा रही थी तो बुढ़िया के बेटे ने अपनी पत्नी से कहा कि मेरी माँ चातुर्मास में पुष्कर स्नान करने जा रही है, तो तुम मेरी माँ के लिए फलाहार बना कर के दे दो। बुढ़िया की बहू अपनी सास को पसंद नहीं करती थी, तो उसने जमीन के पापड़े एक पोटली में बांध कर के दे दिए। बेटा अपनी माँ को पुष्कर छोड़ने गया। तब रास्ते में बेटे ने अपनी माँ से कहा कि माँ तुम फलाहार कर लो। माँ ने कहा कि बेटा जहाँ हमें पानी मिलेगा हम वहीं बैठकर फलाहार कर लेंगे। थोड़ी दूर आगे जाने पर उन्हें एक कुआं दिखाई दिया। दोनों माँ बेटे कुएं की पाल पर बैठकर फलाहार करने लगे। तो भगवान की कृपा से पोटली में रखे हुए जमीन के पापड़े स्वादिष्ट व्यंजनों में बदल गए। उसके बाद माँ और बेटे ने बैठकर के फलाहार किया। फलाहार करने के बाद वे फिर से आगे चल दिए। चलते चलते तीन दिन बाद वे पुष्कर में पहुंच गए। बेटे ने अपनी माँ के लिए पुष्कर घाट के किनारे घास फूस की एक झोपड़ी बना कर के दे दी और जरूरत का सामान रख दिया। और बेटा अपनी माँ से बोला कि माँ, मैं चार महीने के बाद वापस आकर तुम्हें ले जाऊंगा, तुम अपना ध्यान रखना। बेटे ने अपनी माँ के चरण छुए। माँ ने अपने बेटे को ढेरों आशीर्वाद दिया। उसके बाद बेटा वापस आने की कहकर चला गया। तब सबसे पहले सावन मास का महीना आया। बुढ़िया माई सावन मास में महादेव और पार्वती जी की पूजा करती, वील पत्र चढ़ाती, पुष्प चढ़ाती और कच्चे दूध से अभिषेक करती। भगवान महादेव और पार्वती जी की आरती करती और पुष्कर घाट पर आरती में शामिल होती। तब एक रात्रि को किसी ने बुढ़िया का दरवाजा खटखटाया। बुढ़िया ने पूछा कि कौन है? तो श्रावण मास का देवता बोला कि बुढ़िया माई, मैं श्रावण मास हूँ। बुढ़िया ने झट से दरवाजा खोल दिया। बुढ़िया माई ने महादेव और पार्वती जी की पूजा बेलपत्र से की, अभिषेक किया। जाते जाते श्रावण मास के देवता ने बुढ़िया माई की झोपड़ी की एक दीवार को ठोकर मारी तो वह दीवार सोने की हो गई।
उसके बाद भादवा मास का महीना आया। बुढ़िया माई भादवा मास में भी रोज सुबह तारों के छांव में उठकर स्नान करती, पूजा पाठ करती और कथा कहानियाँ सुनती और रात्रि जागरण में समय बिताती। बुढ़िया माई ने भादवा मास में कजली तीज के व्रत किए, सातु पासा। इस तरह बुढ़िया माई भादवा मास में भी सभी तरह के व्रत उपवास करने लगी। तब एक रात्रि को फिर से किसी ने बुढ़िया माई की झोपड़ी का दरवाजा खटखटाया। बुढ़िया माई ने भीतर से ही पूछा कि कौन है, तो बाहर से आवाज आई, मैं भादवा मास हूँ। तब बुढ़िया माई ने भादवा मास के देवता की पूजा करी और खाने के लिए कंद मूल फल दिए। तो भादवा मास भी जाते जाते बुढ़िया माई की झोपड़ी की दूसरी दीवार को ठोकर मार गया, तो वह दीवार चांदी की हो गई। उसके बाद आश्विन मास का महीना आया। बुढ़िया माई ने आश्विन मास में पितरों का तर्पण किया, ब्राह्मण भोजन कराया, श्राद्ध किया, पिंडदान किया। नवरात्रि में माँ दुर्गा की पूजा करी, नौ कन्याएं जिमाई, व्रत किया। उसके बाद फिर से एक रात्रि को किसी ने बुढ़िया की झोपड़ी को खटखटाया, तो बुढ़िया ने फिर से पूछा कि कौन है, तो बाहर से आवाज आई कि बुढ़िया माई मैं आश्विन मास हूँ। तो बुढ़िया माई ने फिर से दरवाजा खोला और आश्विन मास के देवता की पूजा करी। जाते जाते आश्विन मास ने भी बुढ़िया की झोपड़ी की तीसरी दीवार को ठोकर मारी तो वह दीवार बहुमूल्य रत्नों से जड़ गई। आश्विन मास के देवता ने बुढ़िया माई को सदैव प्रसन्न रहने का आशीर्वाद दिया। उसके बाद कार्तिक मास आया। कार्तिक मास में बुढ़िया माई रोज सुबह तारों की छांव में पुष्कर में स्नान करती, दीप दान करती, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य देती, तुलसा जी को सींचती, पीपल पतवारी सींचती। नरक चतुर्दशी से लेकर भाई दूज तक बुढ़िया माई ने पुष्कर घाट पर दीपदान किया, गोवर्धन पूजा करी, गोपाष्टमी पर गायों की पूजा करी, आंवला नवमी के दिन व्रत रखा और 108 आंवले दान करे। फिर एक दिन अर्धरात्रि को किसी ने बुढ़िया की झोपड़ी का दरवाजा खटखटाया। बुढ़िया ने पूछा कि कौन है, तो बाहर से आवाज आई कि बुढ़िया माई मैं कार्तिक मास का देवता हूँ। बुढ़िया ने झट से दरवाजा खोला। बुढ़िया माई ने कार्तिक मास के देवता की पूजा करी, आरती करी, दीपक किया। तब कार्तिक मास के देवता ने बुढ़िया की झोपड़ी को ठोकर मारी तो उसकी झोपड़ी अंधन के भंडार से भर गई। साथ ही बुढ़िया माई को निरोगी कंचन जैसी काया प्रदान करी। अब बुढ़िया माई गरीबों की सेवा करने लगी, भजन कीर्तन में समय बिताने लगी। तब एक दिन बेटा अपनी माँ को लेने आया।
तो उसे झोपड़ी दिखाई नहीं दी। तब उसने आसपास के लोगों से पूछा कि चार महीने पहले मैं अपनी माँ को यहीं झोपड़ी बना कर के छोड़कर गया था, लेकिन अभी वहाँ ना तो मेरी माँ दिखाई दे रही है और न ही झोपड़ी दिखाई दे रही है। तो लोगों ने कहा कि बेटा तुम्हारी माँ तो देवी स्वरूपा है, उनके ऊपर तो चातुर्मास के देवता टूटे हैं, वो देखो वह महल नुमा जो मकान है तुम्हारी माँ वहीं रह रही है। बेटा अपनी माँ के ठाट बाट देखकर आश्चर्य में पड़ गया। उसके बाद बेटे ने अपनी माँ के चरण छूकर आशीर्वाद लिए। माँ ने अपने बेटे को ढेरों आशीर्वाद दिया। बेटा अपनी माँ को और धन को लेकर घर आया। सासू माँ के ठाट बाट देखकर बहू के मन में लालच आ गया। तब उसने मन ही मन सोचा कि अगले साल जब चातुर्मास का महीना आएगा तो मैं भी अपनी माँ को पुष्कर छोड़कर आऊंगी। उसके साल भर बाद जब दोबारा चातुर्मास का महीना आया तो बुढ़िया की बहू अपने पति से बोली कि मेरी माँ को भी पुष्कर में झोपड़ी बनाकर के छोड़कर आइए, मेरी माँ भी चातुर्मास का स्नान करेगी। जवाई अपनी सासू माँ को पुष्कर में झोपड़ी बनाकर के छोड़ आया और चार महीने बाद वापस आने की कहकर पुनः अपने घर आ गया। परंतु बुढ़िया की बहू की माँ कोई धर्म कर्म नहीं करती थी, न तो वह सुबह उठकर पुष्कर में स्नान करती, नहीं वह पूजा पाठ करती थी। सुबह उठते ही वह घी के लड्डू खा लेती थी, पूरे दिन सोती रहती थी और शाम को पुनः लड्डू खाकर सो जाती थी। इस तरह सावन, भादवा, आश्विन और कार्तिक मास आए। सबने दरवाजा खटखटाया, लेकिन बुढ़िया की बहू की माँ ने दरवाजा नहीं खोला। इस तरह चातुर्मास आए और चले गए। तब चातुर्मास के चारों देवता ने बुढ़िया की झोपड़ी की एक एक दीवार को ठोकर मारी तो उसकी झोपड़ी गिर गई और बुढ़िया की बहू को गधी होने का शाप दे दिया। चार महीने के बाद जवाई अपनी सासू माँ को लेने पुष्कर पहुंचा, लेकिन उसे न तो झोपड़ी दिखाई दी और न ही सासू माँ दिखाई दी। फिर से बुढ़िया के बेटे ने आसपास के लोगों से पूछा कि मैं अपनी सासू माँ को चार महीने पहले यहाँ झोपड़ी बना कर के छोड़कर गया था, लेकिन अभी न तो मुझे झोपड़ी दिखाई दे रही है और न ही मेरी सासू माँ दिखाई दे रही है। तो लोगों ने कहा कि बेटा तुम्हारी सासू माँ तो बड़ी ही लालची और नास्तिक प्रवृत्ति की थी। वह न नहाती धोती थी, न ही कोई पूजा पाठ करती थी और न ही कोई व्रत उपवास करती थी। चातुर्मास के देवता ने उसे शाप दिया तो वह गधी की योनि को प्राप्त हो गई। देखो तुम्हारी सासू माँ झोपड़ी के मलबे के ऊपर बैठी है।
वह झोपड़ी के मलबे पर जो गधी बैठी है वही तुम्हारी सासू माँ है। तब जवाई अपनी सासू माँ को लेकर घर आया। तब बुढ़िया की बहू ने अपने पति से पूछा कि मेरी माँ कहाँ है? पति ने कहा कि तेरी माँ बड़ी ही नास्तिक प्रवृत्ति की थी। चातुर्मास में तुम्हारी माँ ने न स्नान किया, नहीं कोई व्रत किया। देखो चातुर्मास के देवता ने तुम्हारी माँ को गधी होने का शाप दिया है। यह सुनकर बुढ़िया की बहू रोने लगी। तब बड़े बड़े विद्वानों से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि अगर किसी ने चातुर्मास का स्नान किया हो, उसके नहाए हुए जल से इस गधी को स्नान कराया जाए तो यह मनुष्य योनि में प्राप्त हो जाएगी। तब बुढ़िया के स्नान किए हुए जल से बुढ़िया की बहू की माँ को स्नान कराया गया, जिससे उसे पुनः मनुष्य योनि प्राप्त हो गई। हे राधा दामोदर भगवान, जैसा बुढ़िया माई को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। कार्तिक स्नान की कहानी। एक नगर में एक ब्राह्मण और ब्राह्मणी रहते थे। वे रोजाना सात कोस दूर गंगा जमुना स्नान करने जाते थे। इतनी दूर आने जाने से ब्राह्मणी थक जाती थी। अब एक दिन ब्राह्मणी अपने पति से बोली कि हे स्वामी, अगर हमारे बहू होती तो हमारे आने से पहले वह हमारे लिए भोजन बना कर के रखती, हमारे कपड़ों को धोकर रखती, घर में झाड़ू पोछा किया हुआ मिलता, हम आते तो घर में दिया बाती हुआ मिलता। तब ब्राह्मण ने अपनी पत्नी से कहा, भगवान हमारे बेटा ही नहीं है तो बहू कहाँ से आएगी। यह सुनकर ब्राह्मणी उदास हो गई, उसके आंखों से आंसू टपकने लगे। जब ब्राह्मण ने अपनी पत्नी को उदास और रोता हुआ देखा तो वह झट से बोला कि अरे ब्राह्मणी, तू क्यों चिंता करती है, मैं कल ही तेरे लिए बहू लेकर आता हूँ। ब्राह्मणी, तुम ऐसा करना, कल मुझे एक पोटली में आटा डाल कर के दे देना और उसमें तुम पांच सात सोने की मोहरें रख देना। दूसरे दिन ब्राह्मण आटे की पोटली लेकर घर से निकल पड़ा। चलते चलते वह दूसरे गांव में पहुंच गया और उस गांव की चौपाल पर एक पेड़ के नीचे जाकर बैठ गया। ब्राह्मण ने देखा कि गांव की तीन चार लड़कियां रेत में घर बनाकर के खेल रही थी। तब उनमें से एक लड़की ऐसी थी जो रेत का घर बनाती थी लेकिन तोड़ती नहीं थी। अगर अन्य लड़कियां उसके रेत के घर को तोड़ती तो वह कहती कि मैं अपना घर तोड़ने नहीं दूंगी, मुझे घर बनाना है, तोड़ना नहीं। जब ब्राह्मण ने उस लड़की की यह बात सुनी तो वह मन ही मन सोचने लगा कि यही लड़की मेरे बेटे की बहू बनने के लायक है। जब शाम को सभी लड़कियां अपने अपने घर जाने लगी तो वह ब्राह्मण उसी लड़की के पीछे पीछे चलने लगा और रास्ते में उससे बातें करने लगा। ब्राह्मण ने पूछा कि बेटी, तुम्हारे घर में कौन कौन है? लड़की ने कहा, बाबा मैं अपने माता पिता के साथ रहती हूँ। कि तभी लड़की का घर आ गया और वह अपने घर में चली गई।
ब्राह्मण उनके घर के चबूतरे पर बैठ गया। थोड़ी देर में लड़की के माता पिता बाहर आए और ब्राह्मण से पूछने लगे कि आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं, आपको क्या चाहिए? तब ब्राह्मण लड़की के माता पिता से बोला कि मैं पड़ोस गांव से आया हूँ, मेरा नाम सोमदत्त शर्मा है। मैं अपने बेटे के लिए इस गांव में एक अच्छी सुसंस्कृत लड़की ढूंढ रहा हूँ। मुझे शाम हो गई है, मेरे कार्तिक स्नान के व्रत चल रहे हैं। क्या आप मेरे आटे से मुझे चार रोटियां बना कर के दे देंगी? तो लड़की के माता पिता ने हामी भर दी। ब्राह्मण ने अपनी पोटली का आटा लड़की की माँ को पकड़ा दिया। लड़की की माँ आटा लेकर भीतर गई। रोटी बनाने के लिए जब उसने आटा छाना तो उसमें से सात आठ सोने की अशर्फियां निकली। लड़की की माँ ने सोचा कि जिसके आटे में इतनी सारी सोने की अशर्फियां हैं वह कितना अमीर होगा। रोटी बनाने के बाद लड़की के माता पिता ने ब्राह्मण को भोजन परोसा। भोजन करते करते ही लड़की की माँ ने कहा कि हे ब्राह्मण देव, मैं भी अपनी लड़की के लिए लड़का ढूंढ रही हूँ। अगर आप चाहें तो अपने लड़के का रिश्ता मेरी लड़की से कर सकते हैं। ब्राह्मण को और क्या चाहिए था, उसने झट से हामी भर दी। साथ ही उसने कहा कि मेरा लड़का तो पढ़ने के लिए काशी गया है, क्या आप खांडिया की तलवार से अपनी बेटी ब्याहकर मेरे साथ भेज देंगी? तो लड़की के माता पिता राजी हो गए। उसके बाद लड़की का विवाह खांडिया की तलवार से कर दिया। लड़की के माता पिता ने ढेर सारा दहेज देकर अपनी बेटी को विदा कर दिया। ब्राह्मण बहू लेकर घर आया और घर आकर दरवाजा खटखटाया और बोला कि भगवान दरवाजा खोल, देख मैं तेरे लिए बहू लाया हूँ। भीतर से ब्राह्मणी बोली कि सभी मुझे ताना देते हैं, आज आप भी मुझे ताना दे रहे हैं। ब्राह्मण ने कहा कि नहीं भगवान, तू दरवाजा खोल के तो देख, देख मैं तेरे लिए बहू लाया हूँ। ब्राह्मणी ने दरवाजा खोला तो सच में उसकी बहू खड़ी थी। ब्राह्मणी ने आरती की थाली जमाई और बहू की आरती करी और उसे घर के भीतर लिया। ब्राह्मण और ब्राह्मणी रोज की तरह स्नान करने के लिए जाते तो उनकी बहू पीछे से घर का सारा काम करके रखती। वह उनके कपड़े धोती, घर का झाड़ू पोछा करती, सुबह शाम का भोजन बना करके रखती और संध्या के समय दिया बाती करती। ब्राह्मणी ने अपनी बहू से कह रखा था कि बहू, चूल्हे की आग और परिंडे का पानी खत्म मत होने देना। तब एक दिन चूल्हे की आग बुझ गई। बहू भागी भागी पड़ोसन के यहाँ से आग मांगने गई और बोली कि बहन जल्दी से मुझे चूल्हे की आग दे दो, मेरे सास ससुर आते होंगे, मुझे उनके लिए भोजन बनाना है।
तो पड़ोसन बोली कि अरे खांड्या की बहू, इतनी भी क्या जल्दी है, थोड़ी देर हमारे पास भी तो बैठ। फिर पड़ोसन ने बहू के कान भर दिए और बोली कि बहू बहू तू तो बड़ी ही बावली है, तेरे सास ससुर के कोई बेटा नहीं है, उन्होंने तो सबको झूठ बोला है। बहू क्या तुमने तुम्हारे पति को देखा है? तो बहू बोली कि नहीं, मेरे सास ससुर कह रहे हैं कि उनका बेटा काशी बनारस पढ़ने गया है। पड़ोसन ने कहा कि वे तुझे झूठ बोल रहे हैं, इनके कोई बेटा नहीं है। अब बहू पड़ोसन की सिखाई सीख में आ गई। बहू ने कहा कि अब मैं क्या करूं? पड़ोसन ने कहा कि करना क्या है, जब तुम्हारे सास ससुर आए तो जली भुनी रोटियां बना देना, बिना नमक की दाल बना देना, खीर की चम्मच दाल में और दाल की चम्मच खीर में डाल देना। अब बहू पड़ोसन की सिखाई सीख में आ गई और घर आने के बाद उसने ऐसा ही किया। संध्या के समय जब ब्राह्मण ब्राह्मणी आ रहे थे तो उन्हें दूर से ही खटका हुआ, क्योंकि घर में दिया बाती होती उन्हें दिखाई नहीं दी। घर में आए तो उन्होंने देखा कि घर गंदा पड़ा था, उनके कपड़े भी धुले हुए नहीं थे। बहू ने भोजन भी नहीं परोसा। ब्राह्मण ब्राह्मणी ने सम भोजन लगाया। भोजन खाने बैठे तो उन्हें जली भुनी रोटियां दिखाई दी, दाल भी अलूनी थी। तब सास ने बहू से कहा कि बहू, आज तो सारी रोटियां जली हुई है और दाल में नमक भी नहीं है। तो बहू ने जवाब दिया, सासू माँ, एक दिन बिना नमक की दाल खा लोगे तो कुछ नहीं बिगड़ेगा। मेरा तो पूरा जीवन ही आपने अलूना कर दिया है, मुझे तो पूरा जीवन खांड्या की बहू बनकर ही गुजारना पड़ेगा। सास ससुर समझ गए कि बहू तो पड़ोसन की सिखाई सीख में आ गई है। सास ससुर कुछ नहीं बोले और चुपचाप भोजन खाकर सो गए। दूसरे दिन सास ससुर जब गंगा जमुना स्नान करने के लिए जाने लगे तो बहू ने सास ससुर से सातों कोठों की चाबी मांगी तो सास ने देने से इनकार कर दिया। ब्राह्मण बड़ा ही समझदार था। ब्राह्मण ने ब्राह्मणी से कहा कि अरे भगवान, इसे सातों कोठों की चाबी दे दो। यह घर, मकान और धन आज भी इसका है तो कल भी इसी का ही है, तो कल हम इसे चाबी देंगे तो आज ही क्यों न दे दें, इसलिए भगवान इसे सातों कोठों की चाबी दे दो। सास ने बड़े ही उदास मन से सातों कमरों की चाबी बहू को दे दी और वे गंगा स्नान करने चले गए। पीछे से बहू ने एक एक कमरा खोल करके देखा तो किसी में धन भरा था तो किसी में अन्न भरे थे, किसी में कपड़े तो किसी में बर्तन भरे थे, तो किसी में दाल चावल भरे थे। जब उसने सातवां कोठा खोल करके देखा तो उसमें शिवजी, माता पार्वती जी, गणेश जी, लक्ष्मी माता, पीपल पतवारी, कार्तिक के ठाकुर जी, राई दामोदर, तुलसा जी का बिरला, गंगा यमुना और तैतीस कोटि देवी देवता विराजमान थे। वहीं पर एक लड़का चंदन की चौकी पर बैठकर माला जप रहा था। यह देखकर बहू ने उस लड़के से पूछा कि तुम कौन हो? लड़के ने जवाब दिया कि मैं तेरा पति हूँ।
बहू ने कहा कि मेरा पति तो काशी बनारस पढ़ने गया है। तो लड़के ने कहा कि मैं कल ही आया हूँ, अभी ऐसा करो तुम दरवाज़ा बंद कर दो, जब मेरे माता पिता आए तब दरवाज़ा खोलना। यह देखकर बहू बहुत खुश हुई। उसने वापस से सातों कोठों के ताले लगाए, सोलह श्रृंगार किया, लाल रंग की साड़ी पहनी, मेहंदी लगाई, काजल टीकी बिंदी लगाई और सास ससुर के आने का इंतजार करने लगी। उस दिन उसने तरह तरह के व्यंजन बनाए, सास ससुर के कपड़ों को धोकर सुखाया, घर में खूब साफ सफाई करी, झाड़ू पोछा किया, दिया बाती करी। संध्या के समय जब ब्राह्मण ब्राह्मणी आ रहे थे तो दूर से ही उन्हें घर में दिया बाती किया हुआ दिखाई दिया। सास ससुर यह देखकर खुश हो गए। घर आए तो उन्हें घर भी साफ सुथरा मिला, भोजन खाया तो भोजन भी स्वादिष्ट मिला। भोजन खाने के बाद बहू सास के पैर दबाने लगी। तब सास ससुर मन ही मन सोचने लगे कि आज तो बहू का रंग ढंग भी बदला हुआ है। सास ससुर ने सोचा कि सातों कोटों की चाबी देने से बहू राजी हो गई, तो उन्होंने सोचा कि चलो कोई बात नहीं, चाबी लेने से अगर बहू खुश है तो और हमें क्या चाहिए। दूसरे दिन ब्राह्मण ब्राह्मणी फिर से गंगा जमुना स्नान करने के लिए जाने लगे। तो बहू ने कहा कि सासू माँ, आप इतनी दूर गंगा जमुना स्नान करने क्यों जाते हो? गंगा जमुना तो हमारे घर में ही बह रही है। सास ने कहा कि बहू, हमारे घर में कहाँ गंगा जमुना है? तब बहू ने सातवां कोठा खोल करके अपने सास ससुर को दिखाया तो वहां पर शिव जी, पार्वती जी, गणेश जी, लक्ष्मी जी, पीपल पतवारी, कार्तिक के ठाकुर, राय दामोदर, तुलसा जी का बिरला गंगा जमुना बह रही थी। तैतीस कोटि देवी देवता विराजमान थे। वहीं चंदन की चौकी पर एक लड़का बैठा था और माला जप रहा था। ब्राह्मणी ने पूछा कि बेटा तुम कौन हो? लड़के ने कहा कि माँ मैं तेरा बेटा हूँ। ब्राह्मणी ने कहा कि मेरे तो कोई बेटा नहीं है, मुझे तो भगवान ने संतान सुख दिया ही नहीं। लड़के ने कहा कि माँ मुझे तो कार्तिक के राधा दामोदर भगवान ने तुम्हारे लिए भेजा है। बुढ़िया ने कहा कि बेटा यह दुनिया कैसे मानेगी कि तू मेरा बेटा है। बुढ़िया ने कुछ विद्वानों से मदद मांगी तो पंडितों ने कहा कि इस पार बहू बेटा को खड़ा कर दिया जाए और दूसरे पार बुढ़िया माई को खड़ा किया जाए। उसके बाद बुढ़िया को चमड़े की अंगियां पहनाई जाए। अगर चमड़े की अंगियां फाड़कर छाती में से दूध की धार निकलकर बेटे के ढाढ़ी मूछ पर गिरे और पवन पानी से गठजोड़ा बंधे तो यह बुढ़िया का बेटा माना जाएगा। तब सबने ऐसा ही किया। बेटा बहू को एक पार खड़ा किया गया और दूसरे पार बुढ़िया माई को खड़ा किया गया। बुढ़िया माई को चमड़े की अंगियां पहनाई गई।
कि तभी चमड़े की अंगिया फट गई और दूध की धार सीधे बुढ़िया के बेटे के मुंह पर जाकर गिरी। पवन पानी से बहू बेटे का गठजोड़ा बन गया। यह देखकर ब्राह्मण ब्राह्मणी को बहुत खुशी हुई। जय हो कार्तिक के राधा दामोदर भगवान की जय, जिन्होंने ब्राह्मण ब्राह्मणी को बेटा बहू का सुख दिया। हे भगवान, जैसे आपने ब्राह्मण ब्राह्मणी को बेटा बहू का सुख दिया, कार्तिक मास के स्नान का फल दिया, वैसे सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को।